ई चालान तो सबको आते हैं, लेकिन एक ई चालान ऐसा आया है जिसके कारण एक जो लड़का है वो इन दिनों काफ़ी दहशत में है। हम बात कर रहे हैं नागपुर के, उत्तर नागपुर के विनोबा भावे नगर के करीब अनिकेत पोगले की, जहां पर उनको एक ई चालान आया हुआ है, वो भी पाँच हज़ार का। वो भरने के लिए भी जाने वाले थे, लेकिन जब ई चैनल पर इमेज जब सर्च करते हैं तो वो गाड़ी कोई और ब-, कुछ और बताते हैं और डिटेल्स इनकी बताते हैं। पूरा मामला क्या है अनिकेत से जानते हैं, आखिर क्या वजह है। अनिकेत, ये आपको ई चालान कब आया और क्या बताना चाहेंगे?
मुझे उनतीस जनवरी को ये चालान आया। ट्रैफिक पुलिस की ओर से एक मैसेज आया था, टेक्स्ट मैसेज। तो टेक्स्ट मैसेज में मैंने जब तीस तारीख को इसको पढ़ा तो वहाँ पे एक पाँच हज़ार रुपये का चालान आया था। तो मैं थोड़ा सा सोच में गिर गया कि मैंने ऐसा रूल तो कोई ब्रेक किया नहीं, पर बोला चलो ठीक है, न चाहते हुए अगर कहीं हो गया होगा तो इसको थोड़ा कर देंगे पेड। तो हमें दो चार दिन पहले अभी मैं इसको पेड करने की सोच रहा था। तो पेड करने के लिए जब मैंने उस लिंक पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद में मैंने देखा तो वहाँ पे पूरी डिटेल्स मेरी थी, नाम मेरा था, पता मेरा था, एड्रेस भी मेरा ही था उसमें, और मोबाइल नंबर भी पूरे मेरे ही थे दोनों। जब मैंने उस पर वहाँ पे एक इमेज करके लिखा था तो मैं बोला चलो इमेज भी देख लेते हैं कि कहाँ की ये चालान है मेरी। तो मैंने इमेज पे जब क्लिक किया तो थोड़ा सा शॉक हुआ मैं कि ये तो गाड़ी मेरी नहीं थी, क्योंकि वहाँ मेरे पास एक्टिवा है, वह वो गाड़ी की फ़ोटो थी बुलेट, और बुलेट पे मैंने जब थोड़ा जूम करके देखा तो लाइट्स के वजह से वहाँ पे टू थ्री एट ज़ीरो एट मेरा मेरा ही गाड़ी नंबर है उस पर, टू थ्री ज़ीरो एट। तो मैं थोड़ा शॉक हो गया कि ये चालान तो मेरा है नहीं, और उसमें जब नीचे लिखा था चालान किस वजह से बना हुआ है, तो वहाँ पे लिखा था कि ड्राइविंग विदाउट वैलिड लाइसेंस। तो मेरा लाइसेंस तो वैलिड है, मेरा वैसे लाइसेंस वैलिड है, और मैं अभी ऐसा कहीं कभी करता नहीं हूँ, पर कभी अगर हो गया होता तो मैं भरने के लिए तैयार था। पर मैंने अभी तक तो ऐसा कुछ क्राइम किया नहीं हूँ, और ना किसी के रूल्स ब्रेक किया हूँ, ना ट्रैफिक सिग्नल तोड़ता हूँ, विदाउट हेलमेट तो कहीं बाहर निकलता नहीं हूँ। पर मुझे ये जब चालान आया है तो पाँच हज़ार का, तो उसके बाद में मैंने जब ये इमेज देखा तो मैं चार पाँच दिन से तो गाड़ी चलाना ही बंद कर दिया, क्योंकि मैं कहीं डर रहा हूँ कि एकदम पाँच हज़ार का चालान मुझे भेज दिए गए हैं, और वो जो गाड़ी है अब वो दो नंबर, एक नंबर की दो गाड़ी घूम रही है, ऐसा मुझे कहीं लग रहा है। तो शायद वो गाड़ी चोरी की भी हो सकती है, या फिर या फिर ट्रैफिक पुलिस की कुछ लापरवाही होगी जो उनने स्कैन नहीं किए होंगे। पर मुझे ये समझ में नहीं आता है कि जब हमारा गा, हमारी गाड़ी जब चौक में पकड़ी जाती है और उस पर स्कैन किया जाता है, तो स्कैन करने के बाद ये लोग तो पूरा पिछला रिकॉर्ड बता देते हैं, और वहाँ पे लिखा भी होता है कि गाड़ी एक्टिवा है, फोर जी है, फाइव जी है, सिक्स जी है, क्या है। तो इनको कहीं दिखा या नहीं दिखा, मुझे लापरवाही के और तौर पे इन्होंने ऐसे चालान बना के बस भेज दिए किसी को भी, तो ये कुछ अटपटा लग रहा है मुझे।
इसकी शिकायत आप क्या पुलिस में करने वाले हो?
हाँ, मैं ये नज़दीक की पुलिस स्टेशन में मैं इसकी शिकायत करने वाला हूँ। साथ ही साथ वाहतुक विभाग को भी बताना चाहता हूँ कि इसकी चौकसी करे कि ये ट्रैफिक पुलिस की ओर से जो गलती हुई है, ये गलती इनकी है या फिर जो गाड़ी जो चला रहा है ये गाड़ी चोरी की है, क्योंकि आगे चल के अगर वो गाड़ी कुछ क्राइम करते हैं तो इसकी जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी वो मेरे ऊपर बिल्कुल भी ना रहे।
अनिकेत, कितनी बड़ी लापरवाही लगती है ट्रैफ़िक विभाग की?
मुझे तो ये बहुत बड़ी लापरवाही लगती है, क्योंकि जब ये लोग स्कैन करते सर, इनके पास एक डिवाइस होता है, इन, इनसे ये लोग स्कैन करते। जब ये गाड़ी नंबर डालते तो गाड़ी नंबर डालने के साथ साथ इनको पूरी डिटेल्स शो करती है, गाड़ी का नंबर, गाड़ी का नाम, गाड़ी के मालिक का नाम, सब पता चलता है। तो मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है, जब इन्होंने चालान बना है बुलेट का, तो गाड़ी नंबर डालने के बाद इनको ये शो नहीं किया क्या कि ये गाड़ी फोर जी है, फाइव जी है, एक्टिवा गाड़ी है और गाड़ी उनको गियर वाली वहाँ पे बुलेट खड़ी है। तो ऐसा कैसा चालान मुझे भेज दिए। मैं तो खुद को खुशनसीब समझ रहा हूँ कि मैं दो दिन पहले आने जब लाइसेंस चालान भरने के लिए मैंने वहाँ लिंक पे क्लिक किया और ऐसा ही एक इमेज देख लेता हूँ कि कहाँ की इमेज है, तो मैंने इमेज पे क्लिक किया तो तब मुझे पता चला कि ये चालान मेरी नहीं है, नहीं तो मैं तो खुद भरने वाला था सर।
तो देख सकते हैं कि एक बहुत बड़ी लापरवाही जिसका खामियाजा एक सीधे साधे लड़के को भुगतना पड़ रहा है और वो इन दिनों अनिकेत पोगले दहशत में है, क्योंकि अभी वो गाड़ी अगर बाहर निकालता है तो अगर उसको च-, अ, उस, उसका, अ, पुलिस वाले अगर उसको स्कैन करते हैं तो इस पर 5000 का जो भी जो चालान का जो है वो सारी चीज़ें बताई जा रही है। लेकिन उस चालान में अगर देखा जाएगा तो वो चालान जो है बुलेट की गाड़ी का बताया जा रहा है, मतलब इमेज को सर्च कर किया जाए और सेम नंबर अनिकेत की गाड़ी का, अ, उस बुलेट पर भी है। अ, लेकिन जब देखा जाता है कि, अ, अनिकेत की गाड़ी जो है एक्टिवा, अ, गाड़ी है, अ, वाइट कलर की गाड़ी है और कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी लापरवाही ये है जहां पर इन दिनों अनिकेत दहशत में है और एक बहुत बड़ा क्राइम भी हो सकता है। हम नहीं कहते कि वो गाड़ी चोरी की होगी, लेकिन एक नंबर की अगर दो गाड़ियाँ शहर में घूम रही है, किसी का चालान किसी को जा रहा है, तो इसकी तफ्तीश होनी चाहिए। कैमरा पर्सन अनिरुद्ध कापटकर के साथ मुकेश राव, VKB news, Nagpur.